अस्सलाम वालेकुम my dear students, how are you? I hope you are all fine and well. Students, आज हम नेक्स्ट एमसीक्यू देखते हैं 41, जिसमें हमें कह रहा है the single numerical fact is. अब सिंगल एक सिंगल न्यूमेरिकल नंबर की बात की जा रही है, न्यूमेरिकल फैक्ट की बात की जा रही है, ठीक है। और इस में हमारी जो ऑप्शन होगी वो होगी डेटम, because data जो होता है ये एक से ज़्यादा जब हमारे पास फैक्ट्स आ जाते हैं तो उसको हम जब उनको इकट्ठा करते हैं तो वो हमारे लिए एक डेटा होता है। लेकिन अगर हम उस होल डेटा में से एक सिंगल न्यूमेरिकल फैक्ट साइड पे करें, ठीक है, तो उसको हम डेटम कहेंगे। बहुत सी सादा अल्फाज में डेटम सिंगुलर होता है जबकि डेटा प्लूरल होता है, ठीक है। तो डेटम का प्लूरल डेटा होता है, इसलिए इसमें हमारे पास जो सिंगल न्यूमेरिकल फैक्ट है वो है डेटम। नेक्स्ट आता है हमारे पास students, outliers are the values which are. Outliers क्या होते हैं स्टूडेंट्स, जो हम अक्सर डेटा में देखते हैं ना, एक्सट्रीम वैल्यूज़ जो होती हैं हमारे पास, वो हमारे लिए आउटलायर्स होते हैं। जैसे कि किसी डेटा में, जैसे कि हम देखें हमारे पास नंबर्स आ रहे हैं, वन है, टू आ रहा है या थ्री आ रहा है, सिक्स आ रहा है, तो अचानक से एकदम से अगर एक बहुत बड़ी वैल्यू आ जाए जैसे कि नाइन्टी, ठीक है, अगर हम देखें यहाँ तक तो एक सीक्वेंस चल रहा है, स्मॉल स्मॉल वैल्यूज़ का एक डाटा है, लेकिन अचानक से एक एक्सट्रीम वैल्यू अगर आ जाए उसमें, ठीक है, जैसे कि नाइन्टी है, तो ये जो नाइन्टी है ये हमारे लिए आउटलायर होगा, ठीक है, या इसको हम एक्सट्रीम वैल्यू भी कहेंगे। तो outlier are the values which are, outliers ऐसी वैल्यूज़ होती हैं जो कि क्या होती हैं, कंसिस्टेंट हो सकती हैं, या वो पूछ रहा है हाईली कंसिस्टेंट होती हैं, या matched with the whole data होती हैं, या नन। तो मैच तो नहीं करती ना डाटा से, देखें मैच तो कोई नहीं करी, वो एक सीक्वेंस थी तो एकदम से अचानक बड़ी वैल्यू आ गई, तो ये सी ऑप्शन तो नहीं होगी। तो जो डेटा में एकदम से आउटलायर आता है ना वो हमारे लिए इनकन्सिस्टेंट होता है, ठीक है, हाईली इनकन्सिस्टेंट, क्योंकि वो कंसिस्टेंट नहीं होता। एक मुतवातर, कंसिस्टेंट कहते हैं एक मुतवातर एक सीक्वेंस के साथ किसी चीज़ का आना, तो हमारे लिए हाईली कंसिस्टेंट ही राइट ऑप्शन बन रही है। कंसिस्टेंट भी नहीं बन रही, मैच्ड विद होल डाटा भी नहीं बन रही, और डी नन भी नहीं बन रही, क्योंकि ये वैल्यू अचानक से एकदम से बहुत बड़ी आ जाती है और बहुत लो आ जाती है, तो डाटे को इनकन्सिस्टेंट बना देती है, ठीक है। तो या तो वो हाईली इनकन्सिस्टेंट ऑप्शन पे आपने टिक करना है, या इनकन्सिस्टेंट पे करना है, या लो कंसिस्टेंट पे करना है, ठीक है। तो इसमें हमारे लिए जो राइट ऑप्शन है वो है बी।
नेक्स्ट आता है सेंसस रिटर्न्स आर. अब जो मरदमशुमारी की जाती है, ठीक है, उससे जो डाटा इकट्ठा किया जाता है, जो मरदमशुमारी करने वाला स्टाफ होता है, जो लोग होते हैं, मोस्टली टीचर्स करते हैं, उनकी ड्यूटीज़ लगती हैं पाकिस्तान में। तो तो ये जो डाटा इकट्ठा करते हैं वो सारे के सारा स्टाफ मेंबर्स, उसको हम सेंसस रिटर्न्स कहते हैं। अब वो जो डाटा सबमिट करवाते हैं ना पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ statistics को, तो वो डाटा उनके लिए प्राइमरी डेटा होता है, ठीक है, क्योंकि वो फर्स्ट हैंड डाटा होता है जो वो लोगों से इकट्ठा कर रहे होते हैं घर घर जाके। तो प्राइमरी डाटा उस बेसिकली ऐसा डाटा होता है जो कि किसी भी स्टैटिस्टिकल टेक्निक से नहीं गुजारा गया होता और फर्स्ट हैंड डाटा इकट्ठा किया जाता है जो लोगों से जो पहली दफ़ा रॉ डाटा, उसको हम प्राइमरी डाटा कहते हैं। और नेक्स्ट है रॉ डाटा क्या होता है। अगेन रॉ डाटा जो होता है वो हमारे लिए प्राइमरी डेटा होता है, ठीक है, ये पब्लिश नहीं किया जाता, ये सेकेंडरी भी नहीं होता, इसीलिए ये प्राइमरी डाटा होता है, ये फर्स्ट हैंड डाटा जो है कलेक्शन होती है। नेक्स्ट हमारे पास आता है कि data which hasn't been arranged in a systematic order. ऐसा डाटा जिसको हम किसी सिस्टमेटिक ऑर्डर में कभी भी तरतीब नहीं देते, ठीक है, या अभी तक उसको तरतीब नहीं दिया गया, उस डाटा को हम रॉ डाटा कहते हैं या प्राइमरी डाटा कहते हैं। अगर यहाँ पे प्राइमरी डाटा की ऑप्शन होती तो हम प्राइमरी डाटा पे टिक करते हैं या raw data. Next students 46 number पे आता है data being used by an agency which originally collected them are. अब देखें जिस एजेंसी ने जो डाटा यूज़ किया और कलेक्ट भी अगर उन्होंने खुद ही किया है ना, जैसे कि यहाँ पे स्टेटमेंट हमें बता रही है कि वो डाटा उन्होंने कलेक्ट किया खुद और उसको यूज़ भी किया, तो वो डाटा चूँकि उन्होंने खुद कलेक्ट किया और फिर उसको यूज़ किया तो वो उनके लिए प्राइमरी डाटा होता है। अगर तो वो डाटा किसी और ने कलेक्ट किया होता और किसी दूसरी पार्टी ने या किसी दूसरी एजेंसी ने यूज़ किया था तो वो सेकेंडरी डाटा कहलाना था, लेकिन जिस एजेंसी ने उसको कलेक्ट किया और उसी ने उसको यूज़ किया तो वो उसके लिए प्राइमरी डाटा होता है। नेक्स्ट आता है the data obtained from college register, ठीक है, जो कॉलेज का रजिस्टर होता है जिसमें स्टूडेंट्स के जो है वो नेम्स और रोल नंबर्स और डिफरेंट एड्रेस या फ़ोन नंबर्स दिए होते हैं या कोई और इन्फॉर्मेशन अगर मैनेज जो दर्ज की जाती है उसके अंदर, तो अगर उस रजिस्टर से हम कोई डाटा इकट्ठा करें तो वो हमारे लिए प्राइमरी डाटा होता है, ठीक है, क्योंकि हमने सरसरी सा एक जायज़ा लेना होता है कि फ़लाँ स्टूडेंट जो है उसके फादर का क्या नाम है, तो ये हमारे लिए बेसिकली प्राइमरी डाटा होता है। Then the data has been obtained from newspaper. अब न्यूज़पेपर एक ऐसी चीज़ होती है स्टूडेंट जैसे हम फर्स्ट हैंड डाटा भी इकट्ठा कर सकते हैं, प्राइमरी डाटा भी उससे निकाल सकते हैं और सेकेंडरी डाटा भी निकाल सकते हैं, लेकिन नेचर समझनी है आपने। अब देखें अगर तो वो डाटा आप आप ख़ुद से जो है ना वो एक न्यूज़पेपर बाय करते हो बाज़ार से और आप उसको स्टडी करते हो और उसमें से चंद जो है वो जंक्स बाहर निकाल लेते हो, मोटी मोटी जो हेडलाइंस हैं, आउटलाइंस हैं, ठीक है, जो डिफरेंट जो है ट्रेंडिंग न्यूज़ जो चल रही होती हैं, जो वो आपके लिए होती हैं प्राइमरी डाटा, और वो उन्हीं को हम फर्स्ट हैंड डाटा भी कहते हैं। बट अगर तो आप न्यूज़पेपर ख़ुद पब्लिश करने वाले हो, आप ख़ुद न्यूज़पेपर को बनाने वाले हो, न्यूज़पेपर की जो आ, सारी वो ड्राइंग और टेबल्स और उसमें जो बॉक्सेस होती हैं, हेडलाइंस, अगर वो आप ख़ुद से वो तैयार करने वाली किसी एजेंसी में काम करते हो तो आप वो डाटा आपके लिए सेकेंडरी डाटा होगा, ठीक है। मेरे पास यहाँ पे सबसे जो बेस्ट ऑप्शन है वो है फर्स्ट हैंड डाटा, क्योंकि डाटा ऑब्टेन किया जा रहा है किसी बनी बनाई न्यूज़पेपर से, हम न्यूज़पेपर बना नहीं रहे। अगर बना रहे होते हैं, उसको खुद से मैनेज कर रहे होते, पब्लिश कर रहे होते, वो सेकेंडरी डाटा होना था, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आता है personal investigation is a source of. Obviously जो पर्सनल इन्वेस्टिगेशन की जाती है किसी, जैसे कि अगर हम एक पुलिस ऑफिसर को देखें और एक क्रिमिनल से जब वो पर्सनल इन्वेस्टिगेशन कर रहा होता है तो वो उसके लिए प्राइमरी डाटा इकट्ठा कर रहा होता है, ठीक है। तो उसे पूछता है कि मतलब बताओ अभी तुमने ये काम क्यों किया, कितने बजे तुम वहाँ पहुँचे, फ़लाँ फ़लाँ डिफरेंट क्वेश्चंस करता है, क्या नाम है तुम्हारा, कहाँ से आए हो। वो जो एक पर्सनल से एक इन्वेस्टिगेशन चल रही होती है रॉ फॉर्म में, वो प्राइमरी डाटा इकट्ठा हो रहा होता है। उसके बाद उस डाटा की बेस पर फिर अगली कार्रवाई की जाती है। नेक्स्ट आता है data collected through questionnaire are. Questionnaire क्या होता है? क्वेश्चनएयर डिफरेंट क्वेश्चंस लिखे होते हैं, ठीक है ना, और उनके आंसर्स लोगों से ले लिए जाते हैं। एक सर्वे जिस तरह से किया जाता है ना, किसी चीज़ के बारे में आप पूछते हैं लोगों से, तो डिफरेंट क्वेश्चंस बना लेते हैं आप। अब ये जो आप सामने क्वेश्चंस देख रहे हैं ना, ये mcqs हैं, ठीक है, इनमें चार ऑप्शंस हैं और कोई एक ऑप्शन सही है। लेकिन क्वेश्चनएयर क्या होता है, वो भी इसी तरह का होता है, उसमें चार ऑप्शंस दी जाती हैं, लेकिन आपने अपनी मर्ज़ी की और पसंद की ऑप्शन टिक करनी होती है उसके अंदर। क्वेश्चनएयर और एमसीक्यू में ये थोड़ा सा फ़र्क होता है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में जस्ट एक या दो आंसर सही होते हैं, बट क्वेश्चनएयर में सारे आंसर्स ही सही होते हैं, बट वो आंसर्स लोगों की लाइक्स और डिसलाइक्स के लिहाज से इकट्ठा किए जा रहे होते हैं किसी भी चीज़ के हवाले से। जैसे कि फ़र्ज़ करें एक जूस मार्केट में नया आता है तो लोगों से एक क्वेश्चन बना के पूछ लिया जाता है कि आपको इस जूस का फ्लेवर कौन सा पसंद है, नीचे दो तीन ऑप्शन डालेगा, मैंगो, बनाना, ऑरेंज, ठीक है, होंगे तो वो तीनों ही सही, बट लोग अपनी चॉइस के लिहाज से एक पे टिक कर देंगे कि हमें ऑरेंज पसंद है या हमें मैंगो फ्लेवर पसंद है। इस तरह से उसकी पैकिंग कैसी होनी चाहिए, ठीक है, तो उसमें भी लोग अपनी पसंद का बताएंगे कि इस तरह की पैकिंग होनी चाहिए। तो वो जो डाटा इकट्ठा हो रहा होता है वो क्वेश्चनेयर की फॉर्म में इकट्ठा हो रहा होता है और उसको हम प्राइमरी डाटा कहते हैं। Next, data from publications of Federal Bureau of Statistics. F B S means Federal Bureau of Statistics. तो एफ बी एस के पास जितनी भी पब्लिकेशंस होती हैं वो हमेशा याद रखना है वो सेकेंडरी होती हैं, क्योंकि उनके पास बुक फॉर्म में, पब्लिश्ड फॉर्म में कांट छांट करने के बाद कलेक्शन होती है डाटा की, तो वो सेकेंडरी डाटा होता है। उस पर स्टैट्स की टेक्निक्स अप्लाई हो चुकी होती हैं, डाटा टेबल्स की फॉर्म में, ग्राफ्स की फॉर्म में, ठीक है, आपके पास अवेलेबल होता है, तो वो सेकेंडरी डाटा होता है। फिर data obtained through internet, internet से हमें प्राइमरी डाटा भी मिल जाता है और सेकेंडरी डाटा भी मिल जाता है।
Data obtained through government organisations, government की ऑर्गेनाइजेशन हो या सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, इन सबसे जो डाटा हमें मिलता है वो हमारे लिए सेकेंडरी डाटा होता है। जैसे कि एफ बी एस एक गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है, तो लिहाजा यहाँ से जो डाटा मिलेगा वो सेकेंडरी होगा। इसी तरह इसके अलावा भी जो अदर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, ठीक है, या उसके अलावा कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो सेमी गवर्नमेंट है, वो हमारे लिए जो हो उससे उनसे जो डाटा इकट्ठा होता है वो सेकेंडरी डाटा होता है। Newspapers are source of, newspaper हैं सोर्स, किसका सोर्स? यहाँ पे जो ऑप्शन बेस्ट है वो है सेकेंडरी डाटा, क्योंकि एक न्यूज़पेपर जब हम लाते हैं, लेके आते हैं मार्केट से बनी हुई, ठीक है, पब्लिश्ड फॉर्म में, प्रिंट फॉर्म में, तो वो हमारे लिए एक सेकेंडरी डाटा का सोर्स होता है। उस पर जो डाटा सारा दिया जाता है ना, वो एक एक न्यूज़ को एक दफ़ा बार बार दफ़ा वो उनको समराइज़ किया जाता है, उनको जो है वो कलेक्ट किया जाता है, टेबल्स कुछ बनाई जाती हैं न्यूज़पेपर, तो वो जो डाटा आपको मिलता है वो सेकेंडरी डाटा आपको बना बनाया मिल जाता है। फिर लास्ट के the random errors sum to, तो रैंडम एरर्स जो होते हैं जितने भी स्टैट्स में, उनका सम हमेशा ज़ीरो के इक्वल होता है, ठीक है। तो ये आपके चंद इंपॉर्टेंट mcqs थे, इनको आप देखें, करें और समझें। कोई ना समझ आए तो आप मुझसे पूछ लें। नेक्स्ट इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम मज़ीद कुछ mcqs करेंगे जो कि इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम्स के लिहाज से, उनको कीजिएगा। और अब चलते हैं, अपना ख्याल रखिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल पे न्यू है तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको तमाम वीडियोस आने वाली इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वो आपको मिलती रहें, ठीक है। चलें, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।